नमस्कार, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ और मैं हूं राशिद। आजकल एक मुद्दा चल रहा है loudspeaker का। loudspeaker किसी शादियों वाले नहीं बल्कि मस्जिद के loudspeaker, जिनको हटाने की मांग की जा रही है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इसको लेकर क्या अपडेट है। महाराष्ट्र में सार्वजनिक स्थलों पर loudspeaker के इस्तेमाल की गाइडलाइंस जारी की जाएगी और इसके लिए उद्धव ठाकरे के साथ एक कानून व्यवस्था पर चर्चा के बाद गृह मंत्री दिलीप पाटिल ने यह बयान दिया है कि डीजीपी को दो दिन में गाइडलाइन बनाने के लिए कहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि एमएनएस चीफ राज ठाकरे ने तीन मई तक मस्जिदों से loudspeaker हटाने का अल्टीमेटम दिया है। ये खबर दैनिक भास्कर में छपी है और धीरे-धीरे आपको ये लग रहा होगा कि आखिर ये देश में चल क्या रहा है। ये केवल बात महाराष्ट्र की नहीं है या हरियाणा की नहीं है या मध्य प्रदेश की नहीं है। ये आप देखते होंगे अलग-अलग जगहों पर आखिर ये कुछ सालों से चल क्या रहा है। कभी नमाज को लेकर दिक्कत होती है, कभी हिजाब को लेकर दिक्कत होती है, कभी अजान को लेकर दिक्कत होती है और अब ये loudspeaker को लेकर दिक्कत होती है। आने वाले समय में मैं आपको बताऊं, नमाज को लेकर दिक्कत होने लगेगी, मस्जिद को लेकर दिक्कत होने लगेगी, शायद एक धर्म को लेकर भी दिक्कत होने लगे, क्योंकि कुछ सालों से देखा जा रहा है कि एक समुदाय के खिलाफ जो ये प्रोपेगेंडा चल रहा है कि बार-बार इसी समुदाय को एक टारगेट के तौर पर किया जा रहा है, ये कितना सही है। आखिर हमारे देश में कानून है, संविधान है जो हमें इसकी इजाज़त देता है, हर व्यक्ति को हर अपने धर्म का पालन करने की इजाज़त देता है और साथ में इस चीज़ का भी ख्याल रखता है कि कोई भी व्यक्ति ऐसा बयान ना दे या ऐसा कार्य ना करे जिसकी वजह से दूसरा धर्म अपमानित हो, इसके लिए उसे सजा दी जाती है। लेकिन आजकल ये जो माहौल चल रहा है उसमें देखा जा रहा है कि ये सब करना आम हो गया है। एक धर्म दूसरे समुदाय के खिलाफ, दूसरे धर्म के खिलाफ कुछ भी बोल रहा है, कुछ भी बयानबाजी कर रहा है, उसकी मान्यताओं को लेकर, उसकी संस्कृति को लेकर आवाज़ें उठाई जा रही हैं, उंगलियां उठाई जा रही हैं, कुछ भी सोशल मीडिया पर बयान दिए जा रहे हैं, गाली गलौज की जा रही है। तो लगातार कई ऐसे वीडियोस वायरल होते हैं जिनमें कत्लेआम की बात कही जाती है और उन पर क्या कार्रवाई होती है ये देखने वाली बात होती है। मैं आपको फिलहाल ये बता दूं कि ये जो loudspeaker का मुद्दा है इसको लेकर कहा जा रहा है, खासकर राज ठाकरे जो कि एमएनएस के प्रमुख हैं, उन्होंने कहा है कि तीन मई तक मस्जिद के अंदर से loudspeaker जो है वो हटने चाहिए, वरना उसके बाद हम तेज आवाज में स्पीकर मस्जिद के बाहर लाकर hanuman chalisa का पाठ पढ़ाएंगे। अब उन राज ठाकरे जी को कोई ये समझाए, अगर आपको पाठ पढ़ाना ही है तो आप मंदिर से पढ़ाइए, आप मंदिर में loudspeaker लगाइए, मंदिर की छत पर loudspeaker लगाइए और उसमें जितनी तेज आवाज में बजा सकते हैं उसमें बजाइए, लेकिन मस्जिद के सामने आके वो बजाना कहां तक सही है और दूसरे धर्म से लड़ाई करना कहां तक सही है, ये आप लोग खुद बताइए। मैं आपको इस बारे में एक और अपडेट दे देता हूं।
कि नासिक प्रशासन ने एक ये फैसला लिया है कि अजान, जब भी अजान का वक्त होगा, जब भी अजान होगी, उसके 15 मिनट पहले या फिर बाद में अगर Loudspeaker पर आप hanuman chalisa बजाना चाहते हैं या फिर भजन बजाना चाहते हैं, इसके लिए आपको प्रशासन से अनुमति लेनी होगी। जाहिर है कि नासिक प्रशासन का ये जो फैसला है वो वाकई तारीफ़ काबिल है और ऐसा हर जगह होना चाहिए। वो इसलिए बात यहाँ पर मस्जिद और मंदिर की नहीं है, बात यहाँ पर एक दूसरे के सम्मान की है। अपने धर्म का पालन करते हैं तो दूसरे धर्म का सम्मान किया जाना चाहिए। हम एक धर्मनिरपेक्ष देश में रहते हैं जहाँ पर कई जातियां हैं, कई धर्म के लोग हैं। हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल देनी चाहिए, भाईचारे की मिसाल देनी चाहिए। गंगा जमुना तहजीब की हम बात करते हैं, लेकिन आजकल जो माहौल चल रहा है वो उससे कतई नहीं लगता कि आखिर हमारे देश में ये किस तरह नफरत का माहौल बनाया जा रहा है, ये किस तरह, मैं आपको बता दूं, पत्थरबाज का नाम दिया जा रहा है और किस तरह बुलडोजर का इस्तेमाल किया जा रहा है। बुलडोजर का नाम मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मध्य प्रदेश में खरगोन का जो मामला उठा था, वहां पर पत्थरबाजी को लेकर जो बात चली थी, जो जो पत्थरबाज देखे थे उन सभी उनके घरों पर बुलडोजर चला दिया। अब जाहिर सी बात है कि इसमें वो भी हो सकते हैं जिन्होंने जवाब में पत्थर फेंके हों, जैसा कि दिल्ली की घटना में हुआ है, दिल्ली की घटना में जहांगीरपुरी में हुआ है। बहरहाल मैं उस मुद्दे पे अभी नहीं जाऊंगा, मैं बात यहाँ Loudspeaker की कर रहा हूँ। मस्जिद के Loudspeaker से आखिर किसको क्या दिक्कत हो सकती है, ये बात आप खबरों में पढ़ते होंगे। और धीरे धीरे ये माहौल कहाँ जा रहा है। अगर आप किसी का धर्म मानते हैं तो ज़रूरी नहीं कि आप उसका धर्म मानें और उस धर्म को अपनाएं, आप केवल उस धर्म को सम्मान की नज़रों से देख लें तो यही काफ़ी होता है, क्योंकि कोई नहीं चाहता आप किसी के धर्म को गलत कहें, किसी के धर्म को ठेस पहुंचाएं। ये भारत है, हिंदुस्तान है, जहां सब मिलकर रहते हैं और सब अपने धर्मों का पालन करने के लिए स्वतंत्र हैं। बहरहाल ये बात Loudspeaker की उठी है तो आपको देखना चाहिए कि कितना सही और कितना गलत है। आखिर इस Loudspeaker को बजना चाहिए या नहीं, या फिर राज ठाकरे ने जो अल्टीमेटम दिया है वो कितना सही है और कितना गलत है, ये बात आपको सोचनी चाहिए। अगर ऐसा जगह जगह हो जाएगा तो क्या लोग भड़केंगे नहीं? अगर ये ऐसे बार मामले बार बार आएंगे, कभी हिजाब का मामला उठेगा, कभी नमाज का मामला उठेगा। ये नमाज का मामला आपने हरियाणा के गुरुग्राम में देखा होगा कि किस तरह से ग्राउंड में वहाँ पर नमाजियों को भगा दिया गया था। जाहिर है कि वहाँ पर खुले तौर पर अगर आप किसी भी जगह जाके नमाज पढ़ते हैं वो गलत है, इसके लिए अनुमति लेनी चाहिए, परमिशन लेनी चाहिए। लेकिन वहाँ पर आना और वहाँ पर उनके साथ मारपीट करना और उन, उन्हें गाली देकर, गाली गलौज करके, उन्हें बेइज्जत करके भगाना, ये भी गलत है। इस मामले में प्रशासन को हस्तक्षेप करना चाहिए और जो सही है ऐसा नहीं है कि किसी भी जगह गए आप वहाँ आप नमाज़ पढ़ने लगे, इसकी अनुमति होनी चाहिए, आप ज, आपको जगह देखनी चाहिए जिसको किसी को कोई दिक्कत ना हो। तो अब देखना है कि आखिर तीन मई को क्या होगा, loudspeaker पर अजान होगी और होगी तो कितनी आवाज़ में होगी, और अगर फिर इसके बाद मनसे के कार्यकर्ता क्या करते हैं, राज ठाकरे क्या करते हैं। लेकिन उससे पहले loudspeaker को लेकर ये गाइडलाइन बनने वाली है, महाराष्ट्र में बैठक होने वाली है और इसमें क्या फैसला होता है ये जानने वाली बात होगी। तब तक के लिए आप मुझे दीजिए इजाज़त और JANHit AWAZ को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।